नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश है आज की मुख्य समाचार। पंजाब में प्रधानमंत्री Narendra Modi की सुरक्षा में हुई चूक का मामला गर्माता जा रहा है। देश के 16 पूर्व डीजीपी समेत 27 आईपीएस ऑफिसर्स ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को चिट्ठी लिखकर दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। पत्र में पंजाब सरकार द्वारा पीएम की यात्रा के दौरान तथाकथित प्रदर्शनकारियों के सहयोग से जानबूझकर जो नियोजित सुरक्षा चूक के खिलाफ तत्काल कार्रवाई करने का आग्रह किया गया है। इंदौर में तीन दशमलव पंद्रह करोड़ का गांजा पकड़ा, ट्रक में नमक की बोरियों के बीच छिपाकर तस्करी, आंध्र प्रदेश से आई थी खेप। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि वर्तमान में प्रदेश में लॉकडाउन और बाजार बंद करने का कोई भी प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। कोरोना की तीसरी लहर को रोकने के लिए कोरोना प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन कराने के उल्लंघन करने वालों को खुली जेल और मास्क नहीं लगाने वालों पर जुर्माना बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री श्री Shivraj Singh Chauhan ने जल संसाधन विभाग की योजनाओं की समीक्षा करते हुए कहा कि प्रत्येक परियोजनाओं से निर्मित सिंचाई क्षमता का पूर्ण उपयोग किया जाए। परियोजना ने विलंब का कारण बताएं, यदि कारण जायज नहीं है तो संबंधित पर कार्रवाई की जाए। मध्य प्रदेश में वैक्सीनेशन का कीर्तिमान, कोविड 19 से जंग में हुआ नया आयाम। मध्य प्रदेश में कोरोना वैक्सीन के दस दशमलव पचास करोड़ से अधिक डोज लगाए जा चुके हैं। ओलावृष्टि का पूर्वानुमान उज्जैन, ग्वालियर एवं चंबल संभागों के जिलों में तथा राजगढ़ एवं विदिशा जिलों में बिजली चमकने गिरने के साथ ही अल्पकालिक ओलावृष्टि का पूर्वानुमान है। प्रदेश के अनेक जिलों में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। मुख्यमंत्री श्री Shivraj Singh Chauhan ने कहा कि प्रदेश में करीब 36 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। परियोजनाओं के साथ अन्य साधनों को मिलाकर तिरालीस लाख हेक्टेयर क्षेत्र में निर्मित सिंचाई क्षमता के साथ ही निजी क्षेत्र मिलाकर एक करोड़ आठ लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई हो रही है। प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 1033 नए केस आए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कोरोना के कुल एक्टिव केसों की संख्या 2475 है। कोरोना संक्रमण की दर एक दशमलव सैंतालीस प्रतिशत फीसदी और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव छह पाँच फीसदी है। इंदौर में बुधवार देर रात आए कोरोना बुलेटिन के अनुसार 9413 सैंपल की जांच की गई, जिसमें 512 पॉजिटिव आए। वहीं स्वस्थ होकर डिस्चार्ज होने वाले मरीजों की संख्या बासठ रही। कोरोना संक्रमण से खुद को बचाने के लिए सावधानी रखें, मास्क पहने व कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन करें। आज की खबरों में बस इतना ही। धन्यवाद।